डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। यह वीडियो है 2 फरवरी 2022 वेडनेसडे यानी कि बुधवार के दैनिक राशिफल के बारे में। एक सामान्य ज्योतिषीय विश्लेषण होता है यानी कि जनरल एनालिसिस होता है। ग्रहों के गोचर में क्या स्थिति है, कुंडली में, नवामसा में, दशांशा में, उस पर बेस्ड एक बहुत ही सामान्य विश्लेषण होता है और आपकी सुविधा के लिए राशिफल एक दिन पहले दिया जाता है। क्या उपाय करना होगा जिससे दिन की सकारात्मकता बनी रहे, वो आपको हर बार की तरह वीडियो के अंत में मिल जाएगा। राशिफल की शुरुआत से पहले एक बार पंचांग पर नजर डाल लेते हैं। 2 फरवरी 2022 का पंचांग इस तरह से है। तिथि है प्रतिपदा यानी कि प्रथम तिथि, नक्षत्र है धनिष्ठ, योग है वरियण, करण है बाव और वार है बुधवार और शुक्ल पक्ष अब स्टार्ट हो चुका है यानी कि 2 तारीख से। सूर्योदय का समय होगा सेवन नाइन ए एम और सूर्य अस्त का समय होगा सिक्स टू पी एम। चंद्रमा कुंभ राशि में रहेंगे और नक्षत्र होगा उनका धनिष्ठ और सूर्य देवता अभी मकर राशि में ही रहेंगे और उनका नक्षत्र रहेगा श्रवण। कुछ विशेष मुहूर्तों की बात कर लेते हैं। पहले कुछ शुभ मुहूर्तों की बात कर लेते हैं। ब्रह्म मुहूर्त का समय रहेगा 5:24 ए एम से लेकर 6:17 ए एम तक। अभिजीत मुहूर्त बुधवार को नहीं होता। अमृत काल इसका समय होगा 8:17 ए एम से लेकर 9:46 ए एम, ये भी एक शुभ समय होता है। अब कुछ अशुभ मुहूर्तों की बात कर लेते हैं। राहु काल का समय रहेगा 12:36 पी एम से लेकर 1:57 पी एम तक और गुलिक काल इसका समय रहेगा 11:14 ए एम से लेकर 12:36 पी एम। इस समय में यात्रा यदि आपको करनी हो तो महामृत्युंजय का जाप करके ही कीजिएगा।
तो ये था पंचांग। अब राशिफल की शुरुआत करते हैं मेष राशि के साथ। मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन मेहनत का दिन है। आज आपको मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी, बर्डन ज़्यादा रहेगा व्यक्तिगत ज़िंदगी में, प्रोफेशनल लाइफ में, लेकिन आप सारा काम बहुत मेहनत से कर पाएंगे और उसके रिजल्ट भी आपको अच्छे मिलेंगे। किसी खास चीज़ में बहुत प्रयत्न कर रहे हैं, प्रयास डाल रहे हैं, तो उसमें प्रयास अपने जारी रखिए, बहुत जल्दी अच्छे रिजल्ट मिलने वाले हैं। अपने विचारों में एक खुलापन रखिएगा, आज ओपननेस रखिएगा। कुछ नया आपको दिखता है तो एकदम उसको ना मत कह दीजिएगा। हो सकता है वो आपके लिए ही कुछ अच्छा हो, कोई परिस्थिति आज चेंज होती है तो एकदम ही उसको अस्वीकार नहीं कर देना। हो सकता है आने वाले समय में ये जो परिस्थिति में परिवर्तन हुआ है ये आपके ही किसी शुभता के लिए, आपके ही अच्छे के लिए हो रहा हो। अपनी ज़िंदगी के कोई भी सीक्रेट्स आज किसी से भी शेयर नहीं करने, भले ही वह इंसान आपसे कितना भी क्लोज हो। करियर की तरफ चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं आज का दिन बहुत अच्छा है। कार्यक्षेत्र में भाग्य का साथ मिलेगा, आपके काम सारे बहुत अच्छी तरह से हो जाएंगे आज। आज अपने सुपीरियर से, सीनियर से मिलने का मौका मिल सकता है, स्पेशली यदि बहुत बड़ी कंपनी में काम करते हैं तो अपने सीनियर से, सीनियर मैनेजमेंट से आपको मिलने का मौका मिल सकता है। और यदि ऐसा आपको मौका मिलता है तो अपने स्किल्स उनके सामने प्रदर्शित ज़रूर कीजिएगा। आप यदि एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री से जुड़ा कुछ भी जॉब करते हैं तो आज का दिन अच्छा दिख रहा है। बिजनेस के हिसाब से भी आज का दिन अच्छा है। पूरा दिन काफ़ी स्मूथ जाता हुआ दिख रहा है, ज़्यादा कोई अड़चने नहीं आएंगी। और कुछ काम यदि पिछले कुछ दिनों से आपके अटक रहे थे और मोस्ट प्रोबेबली आपके ही कुछ रवैये के कारण कि आप सोच रहे थे कि चलो ये बाद में कर लेंगे, आज आप में दृढ़ता रहेगी, वो सारे काम आप अपने आप पूरे करेंगे। ट्रैवल इंडस्ट्री से जुड़ा कुछ भी आपका बिजनेस है तो लाभ होगा। लव लाइफ की तरफ चलते हैं। जो लोग रिलेशनशिप में हैं आज का दिन बहुत अच्छा नहीं कहूँगा, थोड़ी सी प्रॉब्लम आज ज़्यादा दिख रही है, वाद विवाद आपके हो सकते हैं। ऑलरेडी रिलेशनशिप में बहुत प्रॉब्लम्स यदि चल रही है तो हो सकता है आप रिलेशनशिप ख़त्म करने के बारे में भी आज विचार करें। आज का दिन थोड़ा सा नेगेटिव है। वैवाहिक जीवन इसके विपरीत बहुत अच्छा दिख रहा है आज का। आप अपनी बातें अपने लाइफ पार्टनर तक पहुंचा पाएंगे, वो भी आपकी बातें समझ पाएंगे, कम्युनिकेशन बहुत अच्छा रहेगा और बहुत अच्छा टाइम आज आप व्यतीत कर पाएंगे अपने लाइफ पार्टनर के साथ। स्टूडेंट्स से यही कहूँगा कि थोड़ी और मेहनत की ज़रूरत है आपको, थोड़ी और कमिटमेंट की ज़रूरत है। ऐसा दिख रहा है कि पिछले दो तीन दिन से थोड़ा कमिटमेंट आपका कम हो गया है अपने स्टडी में, इस पे काम कर लीजिए वरना महंगा पड़ेगा।
सेहत की बात करूं तो जिनको डायबिटीज़ है आज बहुत ध्यान देना है, और साथ ही में लिवर संबंधित भी यदि आपको कोई प्रॉब्लम है तो भी आज आपको खास ध्यान देना है। आज ओवर ईटिंग से बचें, ज़्यादा खाने से बचें, वरना तबीयत खराब हो सकती है। लकी नंबर है वन, लकी कलर है डार्क ब्लू और भाग्य प्रतिशत है 72%। चलते हैं टॉरस यानी कि वृषभ राशि की तरफ। आज का दिन आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। आज बहुत अच्छे योग बने हुए हैं कुंडली में। नवामसा में इच्छा पूर्ति का बहुत स्ट्रांग योग है, तो कोई आपकी इच्छा आज पूरी हो सकती है, कोई रुका हुआ काम आज बन सकता है, या चीज़ें उस संदर्भ में पॉजिटिव डायरेक्शन में बढ़ सकती हैं। अपने आप में कोई चेंज लाना चाहते हैं, बहुत समय से लाना चाहते हैं, लेकिन उस पर कार्य नहीं कर पा रहे, उसके लिए आज का दिन बहुत उपयुक्त है। जो भी आप अपने अंदर चेंज लाना चाहते हैं, थोड़ा सा भी आज प्रयास करेंगे तो एटलीस्ट उस चेंज के लिए कुछ स्टार्ट तो आप ले पाएंगे। एक दिन में ही चेंज नहीं आ पाता, छोटे-छोटे स्टेप्स बढ़ाने पड़ते हैं उस चेंज को अपने अंदर लाने के लिए। आज अपने साथ थोड़ा टाइम बिताइएगा, आधा घंटा एक घंटा, और अपने आप को ही यदि समझने की कोशिश करेंगे। हम अपने आप को ही भूल जाते हैं सबको समझने के चक्कर में। आज आधा घंटा एक घंटा अपने साथ बिताइए, अपने से खुश होना सीखिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा, दिन पूरा स्टेबल जाएगा। करियर की तरफ चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं, स्पेशली कॉर्पोरेट सेक्टर में जॉब करते हैं या फिर किसी बड़ी एमएनसी में काम करते हैं, तो आज का दिन अच्छा है। थोड़ा काम ज़्यादा रहेगा, लेकिन काम ऐसा रहेगा जो आपको करने में मज़ा आएगा, थोड़ा चैलेंजिंग काम होगा, लेकिन उसके रिजल्ट आपको बहुत अच्छे मिलेंगे। अच्छा दिन दिख रहा है आज कार्य क्षेत्र में, यानी कि करियर जॉब में। बिजनेस की बात करें तो बिजनेस में भी दिन अच्छा ही दिख रहा है। एनिमल प्रोडक्ट्स से जुड़ा कुछ आपका बिजनेस है। आजकल पेट्स की इंडस्ट्री बहुत बड़ी है, डॉग्स, कैट्स, इनका खाना, इनके वैक्सीन्स, इनके प्रोडक्ट्स, बहुत बड़ी इंडस्ट्री हो गई अपने आप में। यदि इससे जुड़ा कुछ भी आपका बिजनेस है तो आपके लिए आज का दिन लाभकारी है। लव लाइफ पे चलते हैं। जो लोग रिलेशनशिप में हैं, आज का दिन अच्छा दिख रहा है, बहुत अच्छा टाइम एक दूसरे के साथ स्पेंड कर पाएंगे। ये देखिए, एक चीज़ आपको बताऊंगा, यदि आपको दिख रहा है कि आपके पार्टनर थोड़े लो फील कर रहे हैं तो, और यदि आपको थोड़ा सा आइडिया है इस बारे में, तो उनको थोड़ा प्रोत्साहन दीजिए। ऐसा दिख रहा है कि हो सकता है आपके लाइफ पार्टनर थोड़ा किसी चीज़ को लेकर लो फील कर रहे हो, तो अपने पार्टनर होने का कर्तव्य निभाइए और उनको थोड़ा प्रोत्साहन दीजिए। वैवाहिक जीवन की बात करें तो दिन अच्छा दिख रहा है। यदि कुछ प्रॉब्लम्स आ रही थी तो थोड़े से आप प्रयास करेंगे तो सब कुछ भुला के आगे बढ़ने का मौका मिल सकता है। एक नई शुरुआत आपके वैवाहिक जीवन को मिल सकती है यदि बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ रही थी तो, लेकिन प्रयास आपको करने पड़ेंगे।
स्टूडेंट्स के लिए आज अचानक से यात्रा के योग बन रहे हैं, यानी कि अचानक से कहीं पे जाना पड़ सकता है, जिसके कारण स्टडी पे थोड़ा इम्पैक्ट पड़ेगा। सेहत की बात करूं तो हाई बीपी की प्रॉब्लम है तो बहुत ध्यान आपको देना पड़ेगा और आंखों पर थोड़ा जोर कम डालिएगा, बीच-बीच में ब्रेक ज़रूर ले लीजिएगा वरना प्रॉब्लम होगी। लकी नंबर है एट, लकी कलर है आपका लाइट ब्राउन और भाग्य प्रतिशत है एटी परसेंट। अब चलते हैं जेमिनाई यानी कि मिथुन राशि की तरफ। आज साहस पूर्ण निर्णय लेने का दिन है। कोई निर्णय यदि लेना है आपको लाइफ में लेकिन झिझक रहे हैं तो आज साहस दिखाइए और उस निर्णय के बारे में बहुत स्ट्रांगली आपको सोचना पड़ेगा, वरना काफ़ी देर हो जाएगी। दृढ़ता का दिन है, आज आपको अपने डिसीजन से कोई हिला नहीं पाना चाहिए। कोई भी डिसीजन आपको लेना है पूरी दृढ़ता के साथ, पूरी संकल्पता के साथ लीजिएगा और पूरी श्योरिटी के साथ ले लीजिएगा और आप ले भी पाएंगे, ऐसा कर भी पाएंगे। आज माइंड के हिसाब से, अपने थिंकिंग के हिसाब से काफ़ी स्टेबल दिख रहे हैं। साथ ही में कुछ नया सीखने का आपको यदि मौका मिलता है तो ज़रूर सीखिएगा आज, और किसी को गाइड करने का मौका मिलता है। देखिए, लर्न करना और गाइड करना, ये प्रोसेस हमेशा चलते रहना चाहिए। आपको रोज़ कुछ सीखना चाहिए या हर हफ्ते कुछ नया सीखना चाहिए, और दिखे आपको कि आपके एक्सपीरियंस की किसी को ज़रूरत है तो उनको गाइड भी करना चाहिए। करियर की तरफ चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं, पिछले कुछ दिनों से यदि कुछ नेगेटिविटी चल रही है कार्य क्षेत्र में तो बहुत ज़्यादा संभावना है चीज़ें आज पॉजिटिव साइड में ज़रूर जाएंगी और आज का एटमॉस्फेयर कार्य क्षेत्र में पहले के मुकाबले अच्छा रहेगा। मार्केटिंग से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं तो आज का दिन लाभकारी है। बिजनेस के हिसाब से दिन अच्छा है, लेकिन ऐसा दिख रहा है कि पार्टनर्स में थोड़ी अनबन हो गई है। जो लोग पार्टनरशिप में काम करते हैं थोड़ा सा ऐसा दिख रहा है कि मिसकम्युनिकेशन हो गया है, ईगो प्रॉब्लम हो गई है। थोड़ा सा इस चीज़ पे विचार कर लीजिए, आज चीज़ों को सुलझा लीजिए, वरना यही चीज़ें आगे जाकर बहुत बड़ी बन जाती हैं। लव लाइफ की तरफ चलते हैं। जो लोग रिलेशनशिप में हैं, आज थोड़ा टॉलरेट करने की पावर आपके अंदर होनी चाहिए, सहन करने की क्षमता आज आपके अंदर होनी चाहिए। हो सकता है आपके पार्टनर कुछ ऐसी चीज़ें करें जो आपको इरिटेट करें। अब यदि आपने उस पर रिएक्ट कर दिया तो थोड़ी प्रॉब्लम होगी, यदि उसको इग्नोर कर दिया तो चीज़ें बहुत स्टेबल रहेंगी। वैवाहिक जीवन की बात करूँ तो थोड़ा अपने लाइफ पार्टनर की ज़िंदगी में आज कोऑपरेशन बढ़ाइए, थोड़ा इन्वॉल्व होइए। स्पेशली जब तीन चार साल हो जाते हैं शादी को तो हर चीज़ फॉर ग्रांटेड लेना शुरू कर देते हैं। देखिए कहीं उनको कोई प्रॉब्लम तो नहीं, उनको कहीं आपका साथ की ज़रूरत तो नहीं, उनसे पूछिए, थोड़ा उनके काम में भी इन्वॉल्व होइए। स्टूडेंट्स के लिए दिन अच्छा नहीं है आज का। आज कोई बुरी न्यूज़ मिल सकती है, कोई काम अटक सकता है, आपकी एनर्जी भी डाउन रहेगी और थिंकिंग भी थोड़ी नेगेटिव साइड में दिख रही है। स्टूडेंट्स के लिए थोड़ा बुरा दिन है। सेहत की बात करूं तो आज स्पाइसी खाना खाने से आपको बिल्कुल बचना है, वरना आपको एसिडिटी की प्रॉब्लम होगी, हार्ट बर्न की प्रॉब्लम हो सकती है। जो ऑलरेडी हृदय रोगी हैं, बिल्कुल भी आज तीखा खाना मत खाइएगा, वरना प्रॉब्लम हो सकती है। लकी नंबर है टू, लकी कलर है आपका ब्राउन और भाग्य प्रतिशत है सेवेंटी परसेंट। चलते हैं कैंसर यानी कि कर्क राशि की तरफ। आज का दिन ठीक ही दिख रहा है। यदि लाइफ में कोई बुरा एक्सपीरियंस रिसेंटली हुआ है तो आज आपकी मनःस्थिति अच्छी रहेगी उस चीज़ से उबरने के लिए, अपने ऊपर कंट्रोल अच्छा रहेगा, अच्छा दिन है। यदि चीज़ें कुछ आपके लिए मुश्किल हो रही हैं तो उनको एज अ चैलेंज समझकर एक्सेप्ट करेंगे तो चीज़ें बहुत आराम से आप सॉल्व कर लेंगे, वो प्रॉब्लम बहुत आराम से सॉल्व कर लेंगे। आज विपरीत परिस्थिति में भी कुछ अपने लिए अच्छा अर्जित कर सकते हैं। थोड़ा टाइम आज अपनी फैमिली के साथ स्पेंड करने की कोशिश कीजिएगा तो आपको अच्छा लगेगा, उनको भी अच्छा लगेगा और आपका माइंड भी काफ़ी फ्रेश हो जाएगा, स्टेबल रहेगा। करियर की तरफ चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं स्पेशली बड़ी कंपनीज में, देखिए अपनी आज आपको सेंसेस पर बहुत कंट्रोल रखना है। आप आज क्या बोलेंगे एकदम तोल मोल के बोलिएगा, वरना आपकी कही हुई बातों का कुछ गलत मतलब निकाला जा सकता है, अर्थ का अनर्थ बन सकता है। तो आज कुछ भी बोलेंगे, कुछ भी करेंगे, अपने जेस्चर्स पे भी बहुत कंट्रोल रखिएगा। हेल्दी फ्लर्टिंग आजकल एक बहुत टर्म चल चुका है, स्पेशली कॉर्पोरेट लाइफस्टाइल में। ये जो हेल्दी फ्लर्टिंग होती है ये आज आपको बहुत महंगी पड़ सकती है। बिजनेस की तरफ चलते हैं। बिजनेस के हिसाब से दिन अच्छा है। थोड़े अपने विचारों में खुलापन लाइए। हो सकता है आपके बिजनेस के लिए कोई बहुत अच्छा आइडिया आज आपके दिमाग में आ जाए। कॉस्मेटिक्स से जुड़ा, परफ्यूम्स से जुड़ा कुछ भी आपका बिजनेस है, पर्टिकुलरली परफ्यूम से जुड़ा, तो आज का दिन बहुत लाभकारी है। लव लाइफ की तरफ चलते हैं। रिलेशनशिप आज का बहुत अच्छा नहीं कहूँगा, थोड़ी लड़ाइयाँ दिख रही हैं और ईगो क्लैशेस बहुत होंगी आपके बीच में और शायद पिछले कुछ दिनों से चल भी रही हैं। इस ईगो के कारण, अहम के कारण आज आप दोनों के बीच में प्रॉब्लम दिख रही है। वैवाहिक जीवन की बात करूं तो मैं एक ही चीज़ कहूँगा कि जिनकी रिसेंटली शादी हुई है, थोड़ा अपने लाइफ पार्टनर के बारे में और जानिए। यदि दो तीन महीने ही हुए हैं और आपने एक जजमेंट बना ली है कि भाई ये तो ऐसे ही है, ये तो ऐसी ही है, ये चीज़ आपने शायद गलत करी है। थोड़ा सा उनके बारे में और एक खुले माइंड के साथ जानने की कोशिश करेंगे तो अच्छा रहेगा। जिनकी लॉन्ग टर्म मैरिज चल चुकी है उनके लिए आज का दिन अच्छा दिख रहा है, कम्युनिकेशन अच्छी रहेगी। स्टूडेंट्स ये से यही कहूँगा कि अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलिए, तभी कुछ अच्छा अचीव कर पाएंगे। ऐसा दिख रहा है कि पिछले कुछ दिनों से बस मेरे को जो मिल गया, मैं जो पढ़ रहा हूँ उसी से खुश हूँ। नहीं, थोड़ा कंफर्ट जोन से निकलना पड़ेगा, तभी कुछ अच्छा कर पाएंगे। सेहत की बात करूँ तो सांसों से संबंधित प्रॉब्लम तंग कर सकती है, नसों से संबंधित प्रॉब्लम आज तंग कर सकती है।
शुभ अंक है आपका दो, लकी कलर है आपका ग्रीन और भाग्य प्रतिशत है 72 परसेंट। आप चलते हैं लियो यानी कि सिंह राशि की तरफ। आज का दिन आपके लिए अच्छा दिख रहा है, एनर्जी बहुत पॉजिटिव रहेगी, कुछ नेगेटिविटी ने यदि आपको घेरा हुआ था, आज अपने आप आप प्रयास करेंगे और भाग्य का भी साथ मिलेगा उस सब नेगेटिव नेगेटिविटी से निकलने का। पॉजिटिव दिख रही है आज दिन की शुरुआत और कुछ काम आपका अटक रहा था वो भी पूरा होता हुआ दिख रहा है। एक अपनी लाइफ से भी पूर्णता का भाव मिलेगा आपको, कंटेंट रहेंगे, खुश रहेंगे अपनी लाइफ से। और एक चीज़ कहूँगा कि आज थोड़ा फन टाइम, रिलैक्सिंग टाइम बिताने की कोशिश कीजिएगा। एक छोटी सी पार्टी कर लीजिएगा, अपने दोस्तों से मिल लीजिएगा, अपने कज़न्स से, अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ ही अच्छा टाइम बिताने की कोशिश कीजिएगा। रोज़मर्रा की चीज़ों से थोड़ा सा अलग से टाइम निकालिएगा अपने स्पेशल वंस के लिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। करियर की तरफ चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं, आज का दिन ठीक है, अच्छा है, लेकिन आज मेहनत बहुत करनी पड़ेगी। कुछ लोग आपके कामों में जानबूझ के कुछ प्रॉब्लम्स क्रिएट करने की कोशिश आज करेंगे, इसके लिए तैयार रहिएगा। आपको पीछे नहीं हटना, आपने पीछे नहीं हटना, आपने अपने प्रयास जारी रखने हैं, बाकी सब अपने आप ठीक हो जाएगा। सेल्स से जुड़ा कुछ काम करते हैं तो दिन मुश्किल होगा लेकिन लाभकारी होगा। बिजनेस के हिसाब से एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में काम करते हैं तो आज का दिन बहुत ज़्यादा अच्छा है। कोई बहुत अच्छा कॉन्ट्रैक्ट, कोई बहुत अच्छी डील मिल सकती है। बहुत शुभ दिन है आज बिजनेस के हिसाब से। और कुछ चेंज यदि आज आ रहा है तो उसको ओपन माइंड के साथ एक्सेप्ट कीजिएगा। ये नहीं कि ये तो मैं नहीं कर सकता, मैं नहीं कर सकती। कुछ भी आज चेंज आता है, हो सकता है आपकी पॉजिटिव के लिए ही हो, आपकी पॉजिटिविटी के लिए ही हो, आपके लाभ के लिए ही हो। <clears throat> लव लाइफ पे चलते हैं। जो लोग रिलेशनशिप में हैं, आज का दिन बहुत अच्छा तो नहीं कहूँगा, थोड़ा डाउट हो गया है आपके अंदर अपने पार्टनर को लेकर। पिछले कुछ दो तीन दिन से आपको कुछ डाउट हो रहा है और इस चीज़ के कारण थोड़ी सी प्रॉब्लम्स आ रही है और शायद आने वाले दिनों में भी कुछ प्रॉब्लम इसके कारण हो सकती है। इस डाउट को यदि आज क्लियर आपने कर लिया तो हो सकता है चीज़ें ठीक हो जाएं। वैवाहिक जीवन में एक ही चीज़ कहूँगा, ओवर थिंकिंग से बचना है। यदि आप दोनों के बीच में कम्युनिकेशन सही नहीं चल रहा पिछले कुछ दिनों से, तो ऐसा हो सकता है आज आप बहुत ओवर थिंक करने लग जाएं, जिसके कारण कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। स्टूडेंट्स से यही कहूँगा कि अपने टीचर्स को अप्रोच कीजिए आज। यदि कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, बिना टाइम वेस्ट किए अपने गुरुजन, अपने टीचर्स को अप्रोच कीजिए और अपनी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ढूंढिए। सेहत के हिसाब से लोअर बॉडी में बहुत पेन रहेगा, टांगों में बहुत पेन रहेगा। और देखिए, यदि आपका लाइफस्टाइल पिछले कुछ दिनों से बिगड़ गया है तो उसके कारण कोई लाइफस्टाइल डिसऑर्डर भी आज आपको तंग कर पाएगा, कर सकेगा। लकी नंबर है थ्री, लकी कलर है आपका ब्लैक और भाग्य प्रतिशत है सेवेंटी थ्री परसेंट। चलते हैं वर्गो यानी कि कन्या राशि की तरफ। दिन अच्छा दिख रहा है, फैमिली का सपोर्ट मिलेगा। किसी चीज़ को लेकर फैमिली यदि सपोर्ट नहीं कर रही थी तो उन चीज़ों में परिवर्तन आएगा। आज सोचने समझने की क्षमता बहुत अच्छी रहेगी। वैसे भी कन्या राशि के जातक बहुत बुद्धिमान होते हैं, बुध इनके राशि के स्वामी है तो बुद्धिमत्ता की इनमें कमी नहीं होती। आज इंट्यूशन भी आपका बहुत अच्छा रहेगा। अपना आपने कुछ आप कुछ प्लानिंग कर रहे हैं अपने लाइफ में तो उसको उसमें थोड़ी प्रैक्टिकलिटी लाइए। अभी आपके पास प्लानिंग तो है लेकिन उसको करेंगे कैसे, वो चीज़ की अभी आपके अंदर कमी है। थोड़ा प्रैक्टिकल एस्पेक्ट पे भी कि ये जो प्लान आपने बनाया है इसको एग्जीक्यूट कैसे करेंगे, धरातल पर इसको कैसे लाएंगे, इस चीज़ पर भी आपसे काम करना आपको शुरू करना पड़ेगा। करियर पे चलते हैं, दिन अच्छा दिख रहा है। अपनी स्किल्स प्रदर्शित करेंगे तो और अच्छा रहेगा। जो भी आज स्किल्स हैं आपके अंदर, यदि आपको कहीं से भी थोड़ा सा भी मौका मिलता है तो उनको प्रदर्शित कीजिएगा। आने वाले समय में इसका फ़ायदा आपको मिलेगा। कोई बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग भी आज हो सकती है, स्पेशली जो लोग कॉरपोरेट सेक्टर में काम करते हैं। बिजनेस के हिसाब से छोटी छोटी चीज़ें, छोटी छोटी प्रॉब्लम्स यदि पिछले कुछ दिनों से हो रही हैं तो उनमें ध्यान ज़्यादा मत लगाइए। यदि कोई छोटा मोटा सा लॉस हो गया, कोई डील निकल गई हाथ से, यदि उन्हीं चीज़ों में आज खोए रहेंगे तो आगे नहीं पढ़ पढ़ पाएंगे। देखिए, बिजनेस और जॉब में यही फ़र्क होता है। बिजनेस में अप्स एंड डाउन्स आते रहते हैं। जॉब करते हैं तो पता है कि महीने के अंत में एक सैलरी आनी है। तो यदि आप बिजनेस करते हैं तो इसके यूज टू आपको हो जाना चाहिए कि कभी प्रॉफिट होगा कभी लॉस। यदि आप पूजा पाठ के सामान से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं, रिलीजन से जुड़ा कुछ भी आपका बिजनेस है, पूजा पाठ का सामान बेचते हैं, रिलीजियस बुक्स बेचते हैं, तो आज का दिन आपके लिए अच्छा रहेगा। लव लाइफ की तरफ चलते हैं। जो लोग रिलेशनशिप में हैं, आज का दिन अच्छा है। मेंटल कंपैटिबिलिटी बहुत अच्छी दिख रही है। अपने पार्टनर को समझ पाएंगे बहुत अच्छी तरह से, समझने का प्रयास करेंगे और बहुत प्योर और पॉजिटिव कम्युनिकेशन आज आप दोनों के बीच में होगा। वैवाहिक जीवन की बात करें तो आज का दिन अच्छा है। वह दंपत्ति जो शिशु के लिए ट्राई कर रहे थे लेकिन कोई पॉजिटिव डायरेक्शन कहीं से भी नहीं मिल रहा था, आज उनको कुछ पॉजिटिव डायरेक्शन, कोई गाइडेंस अच्छी मिल सकती है। हो सकता है कोई बता दे कि भाई आप इस डॉक्टर के पास चले जाओ, इनका जो रेट है वो बहुत हाई है। तो ऐसा कुछ पॉजिटिव उन लोगों के साथ होता हुआ आज दिख रहा है। बृहस्पति जी की कृपा है नवामसा में, इसलिए मैं ऐसा कह रहा हूँ। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन अच्छा है।
अपने स्किल्स पर, अपनी नॉलेज पर आज आपको बहुत भरोसा रहेगा, जिसका आपको लाभ भी मिलेगा। सेहत की बात करूं तो हार्ट बर्न, थोड़ी जलन हो सकती है सीने में, और जिनको हृदय संबंधित कोई भी प्रॉब्लम है आज खास ध्यान आपको रखना है। लकी नंबर है छः, लकी कलर है आपका ऑरेंज और भाग्य प्रतिशत है 78%। चलते हैं लिब्रा यानी कि तुला की तरफ। दिन बहुत अच्छा है आज का। आज भाग्य का पूर्ण आपको साथ मिलेगा, बहुत अच्छे योग बने हुए हैं, भाग्य का साथ मिलेगा। कोई निर्णय यदि आप लेते हैं तो वो भी आपके लिए बहुत लाभकारी रहेगा और पूरी दृढ़ता के साथ, पूरे पॉजिटिव होकर स्टेबिलिटी के साथ आज निर्णय ले पाएंगे। कंसंट्रेशन का लेवल, फोकस का लेवल भी आज आपका बहुत अच्छा रहेगा, जो आपके लाइफ के हर एस्पेक्ट में आपको काम आएगा। करियर की तरफ चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं, दिन अच्छा है, लेकिन अपनी इच्छाओं पर कंट्रोल कीजिएगा, अपने सेंसेस पर कंट्रोल रखिएगा। इच्छाओं के बहाव में आकर कुछ गलत बोल सकते हैं, कुछ गलत कर सकते हैं। आपके एक्शंस कुछ ऐसे हो सकते हैं जो लोगों को समझ नहीं आए, आपके जेस्चर्स हो सकता है लोगों को समझ नहीं आए। इन चीज़ों पे आपको काम करना पड़ेगा, थोड़ा अपने आप को संयमित रखना पड़ेगा। कॉर्पोरेट सेक्टर में काम करते हैं, फैशन इंडस्ट्री में काम करते हैं तो दिन अच्छा है। बिजनेस के हिसाब से दिन अच्छा है। कुछ नई शुरुआत करना चाहते हैं, बिजनेस नया स्टार्ट करना चाहते हैं, अपने बिजनेस में कुछ नयापन, कुछ नई चीज़ ऐड करना चाहते हैं, उसके लिए आज का दिन बहुत अच्छा है, बहुत लकी है। आज कुछ भी आपने नई शुरुआत करी तो बहुत आपके लिए लाभकारी रहने वाली है। फूड इंडस्ट्री से जुड़ा कुछ भी बिजनेस है आपका तो आज लाभ होगा। लव लाइफ पे चलते हैं। जो लोग रिलेशनशिप में हैं, पिछले तीन चार दिन से यदि कंफ्यूजन ने आपको घेरा हुआ था, आप दोनों के बीच में बहुत कंफ्यूजन हो रही थी, तो आज चीज़ें पॉजिटिव डायरेक्शन में ज़रूर बढ़ेंगी और आज का दिन बहुत पॉजिटिव दिख रहा है। चीज़ें सॉल्व करने की आज कोशिश कर लीजिए, बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि जो भी प्रॉब्लम्स आ रही थी सॉल्व हो जाएंगी। वैवाहिक जीवन की बात करें तो थोड़ा फोकस आज रखिएगा। जैसे मैंने शुरू में बताया आज फोकस अच्छा रहेगा। तो यदि पिछले दो तीन दिन से आपका फोकस हट गया था, आपके लाइफ पार्टनर आपसे कुछ कह रहे थे, आप समझ ही नहीं पा रहे थे, ना ही ध्यान दे पा रहे थे, तो आज आपका फोकस अच्छा रहेगा और उस फोकस को थोड़ा डायरेक्ट अपने लाइफ पार्टनर की तरफ भी कर लीजिएगा तो दिन अच्छा जाएगा। स्टूडेंट से यही कहूँगा कि आज वासनात्मक ख्याल बहुत आएंगे और इच्छाओं से भरपूर रहेंगे, डिज़ायर्स से भरपूर रहेंगे, जिसका एक डायरेक्ट इम्पैक्ट आपके स्टडी पर पड़ेगा। थोड़ा सा अपने ऊपर धैर्य रखें, कुछ गलत मत कर बैठिएगा। सेहत की बात करूं तो सोने में प्रॉब्लम होगी, स्लीप डिसऑर्डर्स होंगे और एंग्जाइटी की प्रॉब्लम थोड़ा स्पेशली शाम को तंग कर सकती है। लकी नंबर है आपका फोर, लकी कलर है आपका केसरी यानी कि सेफ्रॉन और भाग्य प्रतिशत है 88%। चलते हैं स्कॉर्पियो यानी कि वृश्चिक राशि की तरफ। दिन अच्छा दिख रहा है आज का, अपने ऊपर विश्वास बहुत अच्छा रहेगा। मैं ये कहूँगा थोड़ा अपने कॉन्टैक्ट्स अपनी सोशल लाइफ में, प्रोफेशनल लाइफ में आज बढ़ाने की कोशिश करेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा।
दिन के मध्य भाग में कोई बहुत अच्छी न्यूज़ आ सकती है जो आपको बहुत उत्साहित कर देगी। ऐसी कोई न्यूज़ जिसका शायद बहुत समय से आप वेट कर रहे थे, उसके संदर्भ में कुछ पॉजिटिव आपको सुनने को मिल सकता है। अपनी कम्युनिकेशन पे आज ध्यान दीजिएगा, क्योंकि यदि कुछ स्पष्टता से आपने नहीं बोला तो थोड़ी मिसकम्युनिकेशन भी हो सकती है। तो कम्युनिकेशन पे आज आपको ध्यान देना है। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं, आज ईगो, अहम को अपने कार्य क्षेत्र में बिल्कुल भी स्थान मत दीजिएगा। मैं बड़ा हूँ, मैं ज़्यादा स्किलफुल हूँ, मेरे को सारा काम आता है, ये मुझसे नीचे हैं, इनको कुछ नहीं आता, ऐसे ही आ गए हैं जॉब में, ये सब बातें यदि आपके मन में आई तो ये आपके एक्शंस में भी रिफ्लेक्ट हो सकती हैं, जिसका कुछ बुरा प्रभाव भी पड़ सकता है। बिजनेस की बात करें तो बहुत पॉजिटिव दिन है आज का। अपने बिजनेस को और ग्रो कर सकते हैं, ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिल सकती हैं, लेकिन आपको उन अपॉर्चुनिटीज़ को समझना पड़ेगा। थोड़ा ओपन माइंड रखेंगे तो दिन अच्छा जाएगा। <clears throat> ह्यूमन रिसोर्स से जुड़ा कुछ बिजनेस है आपका तो लाभकारी दिन दिख रहा है। लव लाइफ पे चलते हैं, जो लोग रिलेशनशिप में हैं, दिन अच्छा है। थोड़ा कमिटमेंट बढ़ाइए अपने पार्टनर के प्रति। ऐसा दिख रहा है कि चीज़ें ठीक जा रही हैं, लेकिन आपके पार्टनर की एक्सपेक्टेशंस थोड़ी ज़्यादा हैं, शायद आपकी कमिटमेंट थोड़ी सी कम है। इस चीज़ पे काम कीजिए। वैवाहिक जीवन के हिसाब से यही कहूँगा कि दिन ठीक ठाक है, लेकिन थोड़ा आज ध्यान अपने ऊपर भी दीजिए। ऐसा होता है कि जब वैवाहिक जीवन बहुत लंबा चल जाता है तो सारा फोकस या तो लाइफ पार्टनर पे चले जाता है, बाकी चीज़ों पे चले जाता है। आज अपने आप को भी स्पेशल फील कराइए, उससे आप देखेंगे वैवाहिक जीवन में और स्टेबिलिटी आएगी। स्टूडेंट से यही कहूँगा कि दिन बहुत पॉजिटिव है, क्योंकि आपके कई रुके हुए काम बन सकते हैं, तो आज के दिन का आपको लाभ उठाना है। किसी अपने सीनियर से भी अपनी प्रॉब्लम डिस्कस करेंगे तो आपको कोई बहुत अच्छी गाइडेंस मिल सकती है। सेहत की बात करूं तो सांसों से संबंधित कोई प्रॉब्लम है, एस्थमा है, चेस्ट से संबंधित कोई प्रॉब्लम है, तो आज खास ध्यान देना है। लकी नंबर है थ्री, लकी कलर है ऑरेंज और भाग्य प्रतिशत है 78%। चलते हैं धनु यानी कि सेजिटेरियस राशि की तरफ। अपनी प्रायोरिटीज ठीक कीजिए, क्या लाइफ में सबसे इंपॉर्टेंट है आने वाले 10 दिन में, 2 हफ्ते में, उस चीज़ पर ज़्यादा फोकस करना है। बाकी चीज़ों पे थोड़ा कम फोकस भी कर लेंगे तो चलेगा। जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ होने वाली है उस पर अपनी एनर्जी, अपना टाइम दीजिए। दिन अच्छा दिख रहा है, आप काफ़ी फ्रेंडली रहेंगे लोगों के साथ और लोगों की हेल्प भी करना चाहेंगे। बैलेंस दिन दिख रहा है आज का, बहुत स्टेबल दिन दिख रहा है। ओवरऑल कहूँ तो आज का दिन आपके लिए पॉजिटिव ही है। करियर की तरफ चलते हैं। व्यक्तिगत ज़िंदगी जहाँ बहुत अच्छी दिख रही है, प्रोफेशनल लाइफ में आज थोड़ा आप रेस्टलेस रह, रह सकते हैं। माइंड में बहुत सारी चीज़ें चलेंगी जो काफ़ी उनमें से अनावश्यक भी होंगी। शायद छोटी सी बात को सोच सोच कर बड़ा बना देंगे कार्य क्षेत्र में। व्यक्तिगत ज़िंदगी में सब सही रहेगा, लेकिन कार्य क्षेत्र में थोड़ी प्रॉब्लम दिख रही है। बिजनेस के हिसाब से दिन अच्छा है, थोड़ा आपको साहसी रहना पड़ेगा, करेज दिखानी पड़ेगी, तभी आज बिजनेस में कुछ लाभ कमा पाएंगे। साहस दिखाने का दिन है बिजनेस में। यदि फूड प्रोडक्ट से जुड़ा, एग्रीकल्चर से जुड़ा कुछ भी बिजनेस करते हैं तो दिन अच्छा है। लव लाइफ पे चलते हैं। आज थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ सकता है अपने पार्टनर के लिए। यदि सेल्फ रिस्पेक्ट पे बात नहीं आती तो थोड़ा बहुत आज आप कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हैं अपने पार्टनर की खुशी के लिए। वैवाहिक जीवन की बात करूं तो दिन ठीक ठाक है। आपकी इंट्यूशन आज बहुत ज़्यादा रहेगी अपने लाइफ पार्टनर को लेकर। तो यदि आपकी इंट्यूशन आज आपसे कुछ कहती है आपके लाइफ पार्टनर के बारे में, तो बहुत ज़्यादा संभावना है कि वो चीज़ सही होगी। अब वो नेगेटिव चीज़ है या पॉजिटिव चीज़ है वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। उस चीज़ पे थोड़ा आपको रिसर्च भी करना चाहिए। स्टूडेंट्स के लिए दिन अच्छा है, भाग्य का साथ मिलेगा, बहुत पॉजिटिव दिन है स्टूडेंट्स के लिए। आज का दिन का लाभ उठाइएगा। सेहत की बात करूं तो खाने पीने पे यदि ध्यान नहीं जा रहा है पिछले कुछ दिनों से, तो उसका एक डायरेक्ट इम्पैक्ट आज आपके आपके सेहत पर, आपके हेल्थ पर ज़रूर पड़ेगा। थोड़ा अपनी हेल्थ का आपको आज ध्यान देना है, अपने खाने पीने को सही कर लीजिए। लकी नंबर है टू, लकी कलर है आपका वायलेट और भाग्य प्रतिशत है सेवेंटी टू परसेंट। आप चलते हैं कैप्रिकॉन यानी कि मकर राशि की तरफ। दिन बहुत अच्छा है। आज कुछ नई शुरुआत करना चाहते हैं उसके लिए दिन बहुत अच्छा है। कई विघ्न, कई ऑब्स्टिकल्स आपकी लाइफ से दूर हो सकते हैं और किसी की सहायता भी आज ज़रूर कीजिएगा। किसी की भी आज सहायता कर सकते हैं तो अपनी क्षमता अनुसार कीजिएगा, उसका आपको फल बहुत अच्छा मिलेगा। चीज़ों को इवेलुएट करने की, एनालिसिस करने की आज आपकी क्षमता बहुत अच्छी रहेगी, जिसके कारण अपनी लाइफ में कुछ अच्छा भी अर्जित कर सकते हैं। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं, दिन ठीक ठाक है, लेकिन किसी से भी गलत व्यवहार मत कीजिएगा, स्पेशली जो आपसे जूनियर्स हैं, आपके नीचे काम करते हैं। आज के दिन उनसे किया गया गलत व्यवहार आने वाले समय में आप पर ही भारी पड़ेगा, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। आज का दिन बिजनेस के हिसाब से बहुत ज़्यादा शुभ है। दशांशा मैं देख रहा हूँ, यहाँ पर लक्ष्मी योग बना हुआ है, श्री योग बना हुआ है। पैसे के हिसाब से तो आज का दिन बहुत अच्छा है, काफ़ी पैसा आ सकता है आपके पास। गोल्ड से जुड़ा, ज्वेलरी से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं तो बहुत पैसा कमाएंगे। लव लाइफ पे चलते हैं। जो लोग रिलेशनशिप में है, बहुत शांत दिन जाता हुआ दिख रहा है। ना ज़्यादा कुछ होगा, ना ज़्यादा अच्छा, ना ज़्यादा बुरा, बहुत नॉर्मल सा दिन बीतते हुए दिख रहा है। आज थोड़ा कम बोलेंगे अपने पार्टनर से तो भी चलेगा, ज़्यादा बोलेंगे तो थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है।
वैवाहिक जीवन के हिसाब से यही कहूँगा कि यदि प्रॉब्लम्स आ रही थी तो और आप उस पर काम कर रहे थे तो अभी भी अपने प्रयास जारी रखिए, बहुत जल्दी ही आप दोनों के बीच में जो भी प्रॉब्लम्स आ रही हैं वो सॉल्व होने वाली है। स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा दिन है आज का। आज भाग्य का साथ मिलेगा। यदि आज आपका कोई एग्जाम होता है, कुछ भी बड़ा महत्वपूर्ण आज आपकी लाइफ में यदि पड़ता है तो उसके रिजल्ट आपको बहुत अच्छे मिलेंगे। सेहत के हिसाब से एंग्जाइटी की प्रॉब्लम रहेगी, नींद थोड़ी डिस्टर्ब रह सकती है। लकी नंबर है सिक्स, लकी कलर है आपका लाइट ब्राउन और भाग्य प्रतिशत है 72%। चलते हैं एक्वेरियस यानी कि कुंभ राशि की तरफ। दिन बहुत पॉजिटिव दिख रहा है, काफ़ी एनर्जेटिक रहेंगे, पॉजिटिव रहेंगे, एनर्जी आपकी बहुत हाई रहेगी जिसके कारण अपने लिए कुछ अच्छा कर पाएंगे। आने वाले समय में आपके साथ कुछ बहुत अच्छा होने वाला है, इसका एक, इसकी एक झलक आज आपको मिल सकती है जो आपको बहुत उत्साहित, बहुत पॉजिटिव कर देगी। ऑलरेडी आप पॉजिटिव हैं और आपकी पॉजिटिविटी में इंक्रीज हो जाएगा। आज भाग्य का भी आपको भरपूर साथ मिलने वाला है, स्पेशली दिन के लेटर हाफ में। कोई कार्य आपका रुक रहा था वो पूरा हो सकता है, वो पॉजिटिव डायरेक्शन में बढ़ सकता है। आज का दिन बहुत अच्छा दिख रहा है आपके लिए। करियर की तरफ चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं आज का दिन अति उत्तम है। मैं दशांशा देखूं तो यहाँ पे सरस्वती योग है, लक्ष्मी योग बना हुआ है, तो पैसे के हिसाब से हो, करियर ग्रोथ के हिसाब से हो, आज का दिन बहुत अच्छा है। कुछ सीखने को मिल सकता है, अपने स्किल्स प्रदर्शित करने का मौका मिल सकता है। एजुकेशन से जुड़ा कुछ भी काम है, फाइनेंस से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं तो लाभ होगा। बिजनेस की बात करते हैं। बिजनेस के हिसाब से थोड़ा सा अपने आप को बंधा हुआ पाएंगे आज। आपको ऐसा लगेगा कि आप ग्रो नहीं कर रहे और रिसेंटली शायद ऐसा हो भी रहा है कि आ, कुछ अच्छा होने वाला होता है तो कुछ बुरी न्यूज़ आ जाती है, कहीं से आप बंद के रह जाते हैं, ऑर्डर कोई आता है, आपके पास सामान पूरा नहीं होता, सप्लायर्स की तरफ से प्रॉब्लम आ जाती है। ये चीज़ें थोड़ा आपको आज विचलित करेंगी मानसिक तौर पर। आपको पता है कि आप ग्रोथ कर सकते हैं, लेकिन चीज़ें क्योंकि विरुद्ध जा रही हैं, आप ग्रो नहीं कर पा रहे, जो आपको फ्रस्ट्रेट करेगी। लव लाइफ पे चलते हैं। जो लोग रिलेशनशिप में है, दिन ठीक ठाक है। आज यदि अपने पार्टनर के साथ कहीं छोटा सा ट्रिप पे जाने का मौका मिलता है तो ज़रूर करिएगा, एक दूसरे के साथ बहुत अच्छा टाइम व्यतीत कर पाएंगे। वैवाहिक जीवन ठीक ठाक है। यदि पिछले कुछ दिनों से थोड़ी बहस हो रही है तो ज़्यादा नेगेटिव मत सोचना शुरू कर दीजिएगा आज अपने लाइफ पार्टनर के बारे में, वरना ये चीज़ बहुत बड़ी हो जाएगी सोचते सोचते और आगे जाके विवाह, वैवाहिक लाइफ पे, वैवाहिक जीवन पर इसका एक नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ सकता है। स्टूडेंट से यही कहूँगा कि बहुत कुछ आज करना चाहेंगे, लेकिन शायद अभी आपके पास पर्याप्त स्किल्स नहीं है। बहुत आगे जल्दी बढ़ना चाहते हैं, लेकिन थोड़ा सा आज धैर्य रखिएगा। सेहत के हिसाब से गले से संबंधित रोग तंग करेंगे। थायराइड की प्रॉब्लम यदि आपको है तो थोड़ी सेहत बिगड़ सकती है।
लकी नंबर है सिक्स, लकी कलर है आपका येलो, भाग्य प्रतिशत है एटी परसेंट। चलते हैं पाइसेस यानी कि मीन राशि की तरफ। फालतू की चीज़ों में मत खोए रहेगा, जो चीज़ें कंट्रोल नहीं कर सकते उन्हीं में यदि एनर्जी लगाते रहेंगे कोई फ़ायदा नहीं। ये समझ लीजिए कि हम अपने आसपास की सारी चीज़ों पर कंट्रोल नहीं कर सकते। यदि राशिफल देखते हैं तो बहुत स्वाभाविक है कि ज्योतिष में मानते होंगे, भाग्य में मानते होंगे। हमारे लाइफ की बहुत ज़्यादा परसेंटेज की चीज़ें हम नहीं कंट्रोल कर सकते। ऐसा दिख रहा है कि पिछले कुछ दिनों से आप चाह रहे हैं कि ये भी हो जाए, ये भी हो जाए, मैं ये क्यों नहीं कर पा रहा, ये क्यों नहीं कर पा रहा। इन चीज़ों से थोड़ा बाहर निकलिए और जो चीज़ें कंट्रोल कर सकते हैं अपनी लाइफ में सिर्फ उन्हीं पे फोकस करिए तो दिन अच्छा रहेगा। आज अंडरस्टैंडिंग लेवल आपका बहुत अच्छा रहेगा, चीज़ों को बहुत स्पष्टता से समझ पाएंगे। आज अपने फैमिली के साथ ज़रूर टाइम स्पेंड कीजिएगा, एक सेलिब्रेशन का थोड़ा माहौल बनाइएगा, कुछ स्पेशल कीजिएगा उनके लिए, उससे उनको भी अच्छा लगेगा, आपको भी अच्छा लगेगा और आपका माइंड भी बहुत पॉजिटिव रहेगा। करियर की तरफ चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं अच्छा दिन है। जिन्होंने रिसेंटली जॉब स्टार्ट करी है कुछ अच्छा सीखने का मिल सकता है आपको मौका, अपने स्किल्स और डेवलप करने का मौका मिल सकता है। एजुकेशन इंडस्ट्री से जुड़ा कुछ जॉब करते हैं, टीचर हैं कहीं पे, कुछ सिखाते हैं किसी को, तो आज का दिन अच्छा है। बिजनेस की बात करें तो आज कोई बहुत ज़्यादा अच्छी डील अपॉर्चुनिटी आपकी तरफ अचानक से आ सकती है, लेकिन थोड़ा सा बच के रहें। उसके टर्म्स एंड कंडीशन आपको बहुत अच्छी तरह से पढ़ने हैं, वरना कोई गड़बड़ हो सकती है। एग्रीकल्चर से जुड़ा कोई बिजनेस है आपका तो लाभ होगा। लव लाइफ पे चलते हैं। जो लोग रिलेशनशिप में हैं दिन अच्छा दिख रहा है, सारी चीज़ें एकदम पॉजिटिव बढ़ेंगी, आगे एक फ्लो में चीज़ें आगे बढ़ेंगी। कुछ ज़्यादा अड़चने, कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम्स आज नहीं दिख रही। कम्युनिकेशन भी बहुत अच्छा रहेगा, कम बोलेंगे लेकिन एक दूसरे को समझ बहुत अच्छा पाएंगे। वैवाहिक जीवन की बात करें तो थोड़ा अपने लाइफ पार्टनर से बात ज़्यादा करने की कोशिश कीजिए। ऐसा दिख रहा है कि आप उनसे बात थोड़ा कम कर रहे हैं, उनको भी पता है ये चीज़, लेकिन वो आपसे कह नहीं पा रहे, तो थोड़ा अपनी कम्युनिकेशन उनके साथ बढ़ाइए। स्टूडेंट्स के लिए दिन अच्छा नहीं है आज। आपका किसी से झगड़ा हो सकता है, वाद विवाद हो सकता है, कुछ नेगेटिव न्यूज़ भी आ सकती है आपके लिए, कोई काम अटक सकता है। स्टूडेंट्स के लिए दिन थोड़ा नेगेटिव है और सेहत के हिसाब से भी दिन अच्छा नहीं है। यदि आप पर किसी ने कोई तंत्र क्रिया करके रखी है तो आज आप पर और आपके, यदि आप शादीशुदा हैं या आप रिलेशनशिप में हैं, तो आपकी और आपके पार्टनर दोनों की तबीयत आज अचानक से खराब हो सकती है यदि आप कर, आप पर कोई तंत्र क्रिया हुई हुई है। और वैसे भी दिन के लेटर पार्ट में आपकी तबीयत थोड़ी खराब रहेगी। लकी नंबर है नाइन, लकी कलर है आपका ब्लैक, भाग्य प्रतिशत है सेवेंटी परसेंट। दो फरवरी 2022 का उपाय आपके लिए यह है।
कि आपको कार्तिक जी का दूध से अभिषेक करना है। यदि शिव मंदिर जा पाए तो उनका दूध से अभिषेक कीजिएगा, यदि नहीं जा पाए तो उनको स्मरण करके ऋतु फल का भोग लगाइए और गणेश चालीसा का दो बार पाठ कीजिए अपनी नित्य पूजा के बाद। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। आपसे मिलता हूं मैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।